दिनेश जी, बहुत बहुत धन्यवाद, कोई गीत सुनाना चाहे तो सुना सकते हैं, जी, आपने मुझे सुनने काल में बोलने का उसर दिया, इसके लिए मैं आपका बहुत आवहर ब्यक्त करता हूँ, अद्यक जी मैं जिस मुद्दे पे बात करने वाला हूँ, वो एक बहु बहुत लबे समय से चल रही है, अद्यक जी हम सभी जानते हैं, कि सेना में अलग-अलग जाती, धर्म, संप्रदाय, और राज्य के योगदान, बलिदान को द्यान में रखते हुए, उनके सम्मान में, उनके मनोबल को बढ़ाने के लिए, अलग-अलग राज्य, धर्म, और जाती के नाम पे सेना में रregiment बना है, ये अहिर रेजिमेंट की मांग बिलकुल जायज है, और मैं सरकार से ये निवेधन करता हूँ, कि सेना में जल्दी से जल्दी अहिर रेजिमेंट का गठन किया जाए, क्योंकि अद्यक जी मैं थोड़ी सी और बात बताना चाहता ह जिस दिन ये अहिर रेजिमेंट का गठन होगा चाइना की रूह का आप जाएगी अद्यक जी ठीक है उसका कारण उसका कारण एक सेकेंड में बता देता हूँ अद्यक जी 62 के युद्ध में रेजांगला चोकी पर 124 अहिर जवान तैना थे ठीक है उन्होंने सो दो सो ने इतीन हजार चीनी सहिनिकों को मारा और चाइना ने ये कहा जी दनबाद सभापती जी